IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, विश्व इतिहास एक नया चैप्टर शुरुआत की जा रही है। मैं ये टॉपिक आप लोगों के लिए ओपन कर रहा हूं। देखिए, इसके पीछे रीजन ये है कि विश्व इतिहास आप लोगों के पास, सबके पास मटेरियल है, लेकिन एक संकलित मटेरियल मैं सिर्फ देना चाहता हूं। तो मैं ये पहला वीडियो आप लोगों के लिए ओपन कर रहा हूं। अगर आप लोगों को इसके बाद लगता है कि ये मटेरियल मेरे लिए सुटेबल है तो बेझिझक बिना कुछ सोचे आप अपने अकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ मैं फिर से एक बात और कहना चाहता हूं कि वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे अधिक से अधिक लोगों को इसके बारे में पता चल सके। देखिए, नोट्स किसके किसके पास नहीं है ये सब जानते हैं, सभी के पास नोट्स हैं, लेकिन इस समय का समय का महत्व बहुत है, क्योंकि अगर आप अभी मेहनत करके नोट्स बनाएंगे उससे अच्छा है कि मैं आप लोगों को बने बनाए नोट्स प्रोवाइड करा दूं, जिससे आपको कम मेहनत में अच्छा मिल सके। ठीक है, इसी के साथ एक बात और बताना चाहता हूं, जो टेस्ट सीरीज है वो भी शुरू की जा चुकी है, और अगर मेंस की क्लासेस और पीडीएफ साथ में लेना चाहते हैं तो मात्र साढ़े तीन हजार रुपए में ऑनलाइन क्लासेस हैं, ऑफलाइन का चार्ज अलग है। साढ़े छह हजार रुपए में 2020 का प्री प्लस मेंस दोनों है, तो आप संयुक्त रूप से एक साथ ले सकते हैं। चलिए पुनर्जागरण की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला टॉपिक, जैसा कि आपने देखा, पुनर्जागरण, पुनर्जागरण के कारण, प्रभाव और उसकी विशेषताएं। पुनर्जागरण इटली में ही क्यों हुआ, ललित कलाओं के क्षेत्र में क्या विकास हुआ, और पुनर्जागरण से संबंधित प्रमुख व्यक्ति और किन्होंने किसकी खोज करी, इसके बारे में अपन पूरी चर्चा करेंगे। ठीक है, पुनर्जागरण की बात कर लेते हैं। एक एक टॉपिक मैं एक एक वीडियो के माध्यम से कवर कराऊंगा विश्व इतिहास का। पुनर्जागरण का अर्थ फिर से जागना होता है। अब देखिए कितनी संकलित भाषा लिखी हुई है, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना है इसको, आप एक बार पढ़िए, आप, मैं इसलिए जूम कर रहा हूं, आप एक बार पढ़िए, आपको खुद मजा आ जाएगा। पुनर्जागरण का अर्थ फिर से जागना। पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में तथा सोलहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप के समाज यूरोप के समाज का पुनर्जागरण हुआ। यानी पुनर्जागरण मूलतः मध्यकाल के ईश्वर केंद्रित सभ्यता से आधुनिक युग के मानव केंद्रित सभ्यता की ओर परिवर्तन था। इसके मूल में मानवतावादी विचारधारा विद्यमान थी, जो रूढ़िवादी वर्चस्व को तोड़कर तर्क प्रधान सत्ता पर बल दे रही थी। फिर से पढ़िए, इतना बेहतरीन और सटीक एक ही पृष्ठभूमि में मैंने सब कुछ कह दिया कि मध्यकाल के ईश्वर केंद्रित सभ्यता से आधुनिक युग के मानव केंद्रित सभ्यता की ओर परिवर्तन, इसके मूल में मानवतावादी विचारधारा जो रूढ़िवादी वर्चस्व को तोड़कर तर्क प्रधान सत्ता पर बल दे रही थी। कारण क्या थे ऐसे, उसके तात्कालिक कारण क्या थे, इसके कारण वहां पे जो पुनर्जागरण हुआ है उसकी बात कर लेते हैं। कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाना। चौथी शताब्दी में रोमन साम्राज्य दो भागों में विभाजित हो गया था, पश्चिमी रोमन साम्राज्य, पूर्वी रोमन साम्राज्य। पूर्वी रोमन साम्राज्य की राजधानी कुस्तुनतुनिया थी। कुस्तुनतुनिया यूनानी ज्ञान, विज्ञान, साहित्य, कला और सभ्यता संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। सन चौदह सौ तिरपन में, डेट लिखी हुई है चौदह सौ में कुस्तुनतुनिया पर तुर्की मुसलमानों का आधिपत्य हो गया था। अतएव यहाँ के अनेक विद्वानों ने भागकर यूरोप के विभिन्न नगरों में शरण ले ली थी। धर्मयुद्ध कैसा हुआ था इसके बारे में प्रकाश डालते हैं कि ईसाई धर्म के प्रमुख तीर्थस्थल जेरूसलेम पर तुर्कों का आधिपत्य हो गया, जिससे ईसाई धर्मावलंबी यूरोप वासियों ने जेरूसलेम की मुक्ति के लिए तुर्कों से दीर्घकालीन संघर्ष किए। इन धर्म युद्धों के कारण यूरोप के निवासियों का संपर्क अनेक नवीन जातियों से हुआ, जिससे उनका भौगोलिक ज्ञान और रहन सहन प्रभावित हुआ। दूसरा पॉइंट हमने आपको क्या बताया था, पहला कुस्तुनतुनिया का विकास और दूसरा, दूसरा आपको धर्म युद्ध के बारे में बताया। तीसरे की बात कर लेते हैं नगरों का विकास, कि व्यापार में वृद्धि के कारण नगरों का विकास हुआ, नगर व्यापार के प्रमुख केंद्र बन गए। व्यापारियों और सामंतों के बीच संघर्ष की स्थिति पैदा हुई। सामंत लोग अपने स्वार्थ के लिए पुरानी शोषण की व्यवस्था को बनाए रखना चाहते थे, किंतु नगरों में व्यापारियों का वर्चस्व होने के कारण वे ऐसा नहीं कर सके। छापे खाने का आविष्कार हुआ है। सो 1460 में गुटेनबर्ग ने छापे खाने का आविष्कार भी कर दिया और प्रथम बार प्रथम बार लैटिन भाषा में बाइबल गुटेनबर्ग ने ही छापी थी। कागज और छापे खाने से लोगों में बौद्धिक विकास का मार्ग प्रशस्त होता है। नवीन भौगोलिक खोजें, बिल्कुल इनके बारे में अलग अलग एक एक पॉइंट के बारे में आपको बताऊंगा कि इन खोजों से सबसे पहले मार्को पोलो नामक व्यक्ति का विशेष योगदान रहा। इसने इटली का सौदागर था। 1271 में जलमार्ग द्वारा चीन पहुंचा और वहां से जापान और पूर्वी द्वीप समूह होता हुआ समुद्री मार्ग से इटली लौटा। इसी से प्रेरणा लेकर कोलंबस ने अमेरिका की तथा चौदह सौ अंठानवे वास्को डी गामा द्वारा भारत की खोज की गई। व्यापार और वाणिज्य में वृद्धि, मध्य युग के मध्य युग के अंत में यूरोप के वाणिज्य और व्यापार में अभूतपूर्व वृद्धि हुई। नवीन भौगोलिक खोजों के फलस्वरूप यूरोप वासियों का पूर्वी देशों से संबंध स्थापित हो गया। यूरोप में नवीन उद्योग के धंधों की स्थापना हुई। यूरोप के निवासी व्यापार करने के लिए अमेरिका, अफ्रीका, एशिया में बसने लगे, अतएव उनका अन्य देशों के साथ संपर्क बढ़ा। साहित्य व लेखकों का योगदान, Petrarch, Erasmus, Chaucer, Dante, Martin Luther, इनके बारे में पीछे डिटेल में एक एक बता दूंगा आपको, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना क्योंकि एक एक दार्शनिक मैंने लास्ट में कवर कराए हैं। अतः पुनर्जागरण से आशय उस परिवर्तन से है जो मध्य युग के अंत में दृष्टिगोचर हो गया था और जिसने तर्क प्रधान सत्ता पर बल दिया। पुनर्जागरण ने प्राचीन एवं मध्यकालीन ऐतिहासिक घटनाओं के मध्य खींची सीमा रेखा को समाप्त कर दिया। तो ये था पुनर्जागरण। मैं थोड़ी सा स्मॉल करके आप लोगों को दिखा देता हूं क्योंकि पुनर्जागरण में कितने पॉइंट मैंने बता दिए। साहित्य लेखकों का, व्यापार वाणिज्य का, नवीन भौगोलिक खोजों का, छापे खाने का आविष्कार, नगरों का विकास, धर्म युद्ध और कुस्तुनतुनिया पर अधिकार। तो इस तरह से आपने हमने बता दिया कि उस क्या कारण थे ये पुनर्जागरण हुआ था। पुनर्जागरण होने के कारण क्वेश्चन अंत में कवर किए गए हैं, कोई टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल एक एक टॉपिक मैं कवर किया हूं। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए है तो पेड ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा क्योंकि पीडीएफ सिर्फ आपको वहीं प्रोवाइड की जाएगी। तो उसके लिए आप नीचे दिए गए नंबर पे, नंबर ये लिखा हुआ है आप आराम से संपर्क कर सकते हैं, किसी भी नंबर पे संपर्क कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स मुझे कर सकते हैं, या टेलीग्राम पे भी, ये दोनों नंबर टेलीग्राम पे भी है तो अभी आप कमेंट मुझे कर सकते हैं। प्रभाव की बात कर लेते हैं कि पुनर्जागरण के क्या प्रभाव रहे। देखिए ये जो पुनर्जागरण लिखा हुआ है छह नंबर में लिखा हुआ है, मैंने दोनों क्वेश्चन लिखा है, ये प्रभाव सिर्फ छह नंबर में लिखा हुआ है, ये देख पा रहे होगे आपके फॉर्मेशन बना हुआ है, ठीक है। इसके बाद फिर से मैंने एक प्रभाव लिखा हुआ परिणाम, वो आपका पंद्रह नंबर के हिसाब से लिखा हुआ, डाटे के हिसाब से, ठीक है। चलिए तो मैं इसको पढ़ लेता हूं कि मानव जीवन में पुनर्जागरण बहुत महत्वपूर्ण रहा, जीवन के सभी क्षेत्रों को इसने प्रभावित किया। यही कारण है कि मानव जीवन के भौतिक सुख साधनों में तथा मनोरंजन में भारी वृद्धि हुई। पुनर्जागरण से मानवतावादी दृष्टिकोण विकसित हुआ, जनसाधारण में व्याप्त रूढ़िवादिता तथा अंधविश्वासों में कमी आई, कोई भी बात तर्क और बुद्धि के आधार पर स्वीकार करने की मानसिकता जागी। विद्वानों ने अपने लेखों में चर्च एवं पोप की बुराइयों का प्रहार किया। रोमन एवं यूनानी भाषा व साहित्य को महत्व दिया जाने लगा। नए नए प्रदेशों एवं देशों की खोज हुई। Vasco da Gama, Columbus, Magellan जैसे साहसी नाविकों ने इन खोजों को किया। यूरोपीय देश पुर्तगाल, स्पेन, इंग्लैंड, फ्रांस, हॉलैंड आदि ने एशिया एवं अफ्रीका के देशों से अपने अपने उपनिवेश स्थापित किया। तब पुनर्जागरण का यह प्रभाव हुआ कि सामंतवादी शक्तियां समाप्त हुईं और समान जाति, धर्म और भाषा के आधार पर जन सामान्य में राष्ट्रीयता की भावना का उदय हुआ। तो ये तो था छह नंबर के हिसाब से प्रभाव। अब हम आपको पूरा डिटेल बता देते हैं किसके हिसाब से पंद्रह नंबर और इसके परिणाम क्या रहे। मानव जीवन में पुनर्जागरण, वही पृष्ठभूमि सेम है कि मानव जीवन में पुनर्जागरण बहुत महत्वपूर्ण रहा, जीवन के सभी क्षेत्रों को इसने प्रभावित किया। यही कारण है कि मानव जीवन के भौतिक सुख साधनों में तथा मनोरंजन में भारी वृद्धि हुई। कारण निम्नांकित है। रूढ़िवादिता एवं अंधविश्वासों की समाप्ति। पुनर्जागरण के बाद लोग तर्कवादी हो गए थे, उनमें बौद्धिक जागृति आ गई थी। बिल्कुल सही बात है। अब वे बुद्धि तथा तर्क के आधार पर बातों को परख कर उनकी सच्चाई जान लेते थे। मानवतावादी दृष्टिकोण का विकास और विस्तार यूनानी एवं रोमन साहित्य के अध्ययन के फलस्वरूप अब लोगों में मानवतावादी दृष्टिकोण का विकास हुआ। अब मानव की समस्या की ओर ध्यान दिया जाने लगा तथा उनके जीवन को और ज्यादा सुखी और समृद्ध बनाने का प्रयास किया गया। शिक्षा का विकास और प्रसार पुनर्जागरण के फलस्वरूप रोमन एवं यूनानी भाषा एवं साहित्य को महत्व दिया जाने लगा तथा लैटिन भाषा की उपेक्षा। धर्म सुधार आंदोलन का प्रारंभ की तर्क एवं आलोचनात्मक दृष्टिकोण के विकास के कारण जनता के समक्ष पोप तथा चर्च की बुराइयां एवं अनियमितताएं उजागर हुई। विद्वानों ने अपने लेखों में चर्च एवं पोप की बुराइयों पर प्रहार किया। इतिहास का प्रभाव कि पुनर्जागरण के प्रभाव से जनता में पुनः इतिहास लिखने एवं पढ़ने की भावना जागृत हुई। पुनर्जागरण के पहले गोथों तथा हूणों के आक्रमण ने प्राचीन तथा मध्यकालीन इतिहास के मध्य एक खाई बना दी थी, जो पुनर्जागरण के साथ ही समाप्त हो गई। नवीन उपनिवेशों की स्थापना की पुनर्जागरण के फलस्वरूप नए नए प्रदेशों की खोज हुई। नए प्रदेशों की खोज में कोलंबस, वास्को डी गामा, मैगलन नामक नाविकों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। आगे चलकर यूरोप में उपनिवेशवाद की भावना ने जन्म लिया। अब यूरोपीय देशों ने यूरोप के बाहर एशिया और अफ्रीका में अपने अपने उपनिवेश स्थापित किए। अब देखिए, अब आप कहेंगे कि सर डाटा अधिक है, जैसे मुझे कमेंट में भी मिला था कि जैसे डाटा अधिक है। एक बात बताइए सर, अगर मैंने पंद्रह नंबर को आपको इतना डाटा नहीं दिया तो आप कहाँ से लिख लेंगे? ठीक है, रूढ़िवादिता और अंधविश्वासों की समाप्ति में पॉइंट अगर आपको देता हूँ, ठीक है, कहीं कहीं दूंगा जहां जरूरत है, जैसे अगर अपन स्वतंत्रता के बाद के भारत जब पढ़ेंगे तब वहां जरूरत है तो मैं वहां आपको वैसा दूंगा। रूढ़िवादिता और अंधविश्वासों की समाप्ति अगर हमने दे दिया तो कहीं तो आपको पहले पता होना चाहिए। जैसे बौद्धिक जागृति शब्द आपको मिल गया, तर्कवादी थे, तो ये शब्द आपके दिमाग में बैठ जाएंगे, आप लिख सकते हैं। मानवतावादी दृष्टिकोण का विकास आपको बता दिया हमने, तो कैसे हुआ कि यूनानी और रोमन साहित्य के अध्ययन के फलस्वरूप ऐसा होता है, लोग सुखी और समृद्ध बनाने का प्रयास किया जाने लगा। शिक्षा और विकास, रोमन और यूनानी लैटिन भाषा की उपेक्षा की जाने लगी। धर्म सुधार आंदोलन का प्रारंभ हुआ कि तर्क और आलोचनात्मक दृष्टिकोण के विकास के कारण जनता के समक्ष पोप तथा चर्च की बुराइयां एवं अनियमितताएं उजागर हुई। इतिहास का प्रभाव भी हमने बताया कि गोथों और हुणों के आक्रमण से प्राचीन और मध्यकालीन इतिहास के मध्य एक खाई बन गई थी जो पुनर्जागरण के साथ ही समाप्त हो गई। नवीन उपनिवेशों की स्थापना भी हुई, ठीक है, इसके साथ मध्यम वर्ग का उदय होना, व्यापार वाणिज्य में वृद्धि के कारण नवीन नगरों की स्थापना हुई और इन नवीन नगरों में एक नए वर्ग का विकास हुआ जिसे अपन ने क्या बोला, मध्यम वर्ग। इस वर्ग ने सामंतों का विरोध किया तथा राजा को सहायता कर उसकी शक्ति और प्रतिष्ठा में वृद्धि की। राष्ट्रीय राज्यों का उदय, सामंतवाद का पतन हो गया था, बिल्कुल सही। समान जाति धर्म भाषा के आधार पर लोगों में राष्ट्रीयता की भावना का उदय हुआ। अब छोटे छोटे राज्य सामंत हो गए, इनकी जगह अब बड़े राज्यों का उदय हुआ। कला पर प्रभाव, इस युग में स्थापत्य कला, चित्रकला, संगीत कला, मूर्ति कला के क्षेत्र में महत्वपूर्ण विकास हुए और इस युग में कलाकार Michelangelo, Raphael, Leonardo da Vinci. इसलिए मैं कह रहा हूं वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि मैंने एक एक चित्रकार, कलाकार, वैज्ञानिक, दार्शनिक सबको कवर किया है। साहित्य पर प्रभाव, इस युग में साहित्य का भी अच्छा विकास हुआ। अब साहित्य में लैटिन भाषा की उपेक्षा हुई तथा रोमन और यूनानी भाषाओं के प्रभाव में वृद्धि हुई। अतः निष्कर्ष से कहा जा सकता है कि पुनर्जागरण ने यूरोप में एक नए युग को जन्म दिया, जिसे आधुनिक युग के नाम से जानते हैं। इस प्रकार इस तरह पुनर्जागरण ने जहां व्यक्ति को उन्नति के शिखर पर चढ़ाया, वहीं कुछ बुराइयां भी छोड़ गया, जैसे व्यक्ति स्वार्थी हो गया, उपनिवेशवाद व्यवस्था को प्रोत्साहित मिला, पूंजीवादी व्यवस्था के द्वारा मजदूरों का शोषण होने लगा आदि। किंतु इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि पुनर्जागरण अंधकार से प्रकाश की ओर बहुत बड़ा कदम अवश्य था। बिल्कुल पुनर्जागरण अंधकार से प्रकाश की ओर एक कदम था, ये बात सत्य है और मैंने ये चीज आपको बता दी। नेक्स्ट बात करते हैं कि इसकी क्या विशेषताएं थी। विशेषताएं थी कि प्राचीन रोमन व यूनानी साहित्य का पुनर् पुनरध्ययन हुआ। पुनर्जागरण की सबसे प्रमुख विशेषता थी कि यूरोप के विद्वान और प्रचारक प्राचीन रोमन और यूनानी साहित्य का अध्ययन नए उत्साह और नए ढंग से करने लगे, जिसमें अरस्तु, सुकरात, प्लेटो, यूनानी लेखक आदि लोकप्रिय है। इसलिए अपन जब दार्शनिक पढ़ते हैं तो इनको प्रमुख रूप से पढ़ते हैं। मानवतावाद की बात कर लेते हैं तो मानवतावाद से अभिप्राय वह उन्नत ज्ञान जो प्राचीन यूनानी और रोमन साहित्य के अध्ययन से प्राप्त होता रहा, इन साहित्यों के अध्ययन करने वाले को मानवतावादी कहा गया। मानवतावादी विद्वानों ने धर्मशास्त्र एवं देवत्व ज्ञान की उपेक्षा कर मानवतावादी विषयों पर बल दिया। पेट्रार्क को मानवतावाद का पिता कहा जाता है। देखिए, अगर आपको यही लाइन याद है और आपको कुछ भी याद नहीं है तो भी आप लिख सकते हैं। इटली का प्रमुख नगर फ्लोरेंस मानवतावादी आंदोलन का प्रमुख गढ़ रहा। व्यक्ति भावना का विकास एवं नैतिक मूल्यों का ह्रास मानववादी विचारकों का दृष्टिकोण नितांत व्यक्तिवादी था। वे आत्मोत्सर्ग, आत्मत्याग, निग्रह, विनम्रता आदि को मनुष्य के कल्याण के लिए आवश्यक नहीं मानते थे। वे आत्मतुष्टि को आत्मत्याग से अधिक श्रेष्ठ कर मानते थे। वे भौतिकतावादी या भौतिकवादी थे तथा जीवन के सुखों का अधिक से अधिक उपभोग करना चाहते थे। उनके जीवन में नैतिक मूल्यों का कोई विशिष्ट स्थान नहीं रहा। अतएव यूरोप में नैतिक मूल्यों में गिरावट आई और भौतिकवादी और उपभोगवादी संस्कृति का विकास हुआ। वही हमने लिखा था कि व्यक्ति भावना का विकास। धर्म सुधार, धर्म सुधार यानी धर्म युद्ध हम आपको बता चुके हैं। पुनर्जागरण के फलस्वरूप यूरोप में लोगों ने धार्मिक विषयों पर स्वतंत्र एवं वैज्ञानिक चिंतन प्रारंभ किया। प्रजातांत्रिक अथवा लोकतांत्रिक भावनाओं का विकास। सामंतों के पतन के पश्चात शक्तिशाली राजतंत्रों का उदय हुआ। राजाओं की शक्ति में जब वृद्धि हो गई तो राजा भी निरंकुश तथा अत्याचारी हो गए। फलस्वरूप जनता ने अब राजा के विरुद्ध विद्रोह करना प्रारंभ किया और इनकी शक्ति नष्ट करने का प्रयास भी किया। ललित कलाओं की बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्थापत्य कला में देखते हैं कि मध्ययुगीन गौथिक शैली की जगह अब स्थापत्य के क्षेत्र में यूनानी, रोमन और अरबी शैली का समन्वय हुआ। गौथिक शैली की जगह यूनानी, रोमन और अरबी शैली का। इस नई शैली में गोल मुहावरे, मेहराबें, कलापूर्ण स्तंभ और गुंबदों की प्रधानता थी। स्थापत्य कला के विकास में राफेल, माइकल एंजेलो का नाम विशेष उल्लेखनीय है। फ्रांस जैसे एग्जाम्पल देखें तो फ्रांस में पेरिस का लूवे राजमहल, लंदन का सेंट पॉल गिरजाघर इस कला के महत्वपूर्ण उदाहरण है। स्थापत्य कला के बाद मूर्ति कला के रूप में देख लेते हैं। पुनर्जागरण युग में मूर्तिकला का विकास फ्लोरेंस नगर में हुआ था। इस युग की मूर्तियों में शौर्य और सौंदर्य के साथ करुणा भी अभिव्यक्त की गई। नवीन मूर्तिकला का पथ प्रदर्शक लॉरेंज लॉरेंजो की बेरती था। इस युग के प्रसिद्ध मूर्तिकार लियोनार्डो दा विंची और माइकल एंजेलो थे। इसी तरह से चित्रकला में कुछ नाम देख लीजिए। जिएंटो को माना जाता था चित्रकला शैली का जनक। चित्रों में मानव जीवन के विशिष्ट पहलुओं, प्राकृतिक, धार्मिक विषयों को भी चित्रित किया गया। Michelangelo, Raphael, Leonardo da Vinci प्रमुख हैं। और लियोनार्डो दा विंची की जो प्रसिद्ध कृति है वो मोनालिसा। संगीत के क्षेत्र में भी यहाँ पे जो हिब्रू के इस प्रभाव स्पष्ट दृष्टिगोचर होते हैं। बात करते हैं पुनर्जागरण इटली में ही क्यों हुआ। ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, आ भी चुका है। इटली में रोम, फ्लोरेंस तथा वेनिस नगर सामंतों के प्रभाव से मुक्त थे और वाणिज्य और व्यापार के केंद्र थे। नगरों के स्वतंत्र वातावरण ने विचारों की स्वतंत्रता को जन्म दिया। इटली के शासकों ने, यूनानी तथा अन्य विद्वानों ने इटली में साहित्य तथा कला का प्रसार किया। तुर्की ने कुस्तुनतुनियों पर अधिकार कर लिया था। इसके फलस्वरूप ईसाई धर्म के मानने वाले अनेक विद्वान तथा कलाकार इटली में आकर बस गए। उन्होंने इटली में पुनर्जागरण को गति प्रदान करी। इटली के महान लेखकों ने पुनर्जागरण की लहर पैदा की। इनमें दांते तथा पेट्राक आदि प्रमुख थे। पुनर्जागरण संबंधित प्रमुख व्यक्तियों की अगर बात कर ले तो दांते की बात कर लेते हैं। बारह सौ पैंसठ से तेरह सौ इकतीस इक्कीस पुनर्जागरण का महान साहित्यकार जिसका जन्म इटली के फ्लोरेंस नगर में हुआ, उसने लैटिन भाषा में रचनाएं की और अंत में इटली की भाषा टेस्किन का प्रयोग किया। दो प्रमुख कृति इसकी इंपॉर्टेंट है, डी मोनार्किया अर्थात राजतंत्र की रचना और डिवाइन कॉमेडी। डिवाइन कॉमेडी किसकी रचना है? दांते की है।
स्वर्गीय सुखांत, जिसको हिंदी में बोलते हैं स्वर्गीय सुखांत। इसके माध्यम से लोगों को मानव प्रेम, देश प्रेम के लिए प्रेरित किया। अपनी रचनाओं में दांते ने समकालीन युग की आलोचना की और इसकी तुलना यूनानी कवि होमर से की जाती है। पेट्रार्क की अगर बात करें 1304 से 1374 मानवतावाद का पिता, जिसका जन्म इटली के फ्लोरेंस नगर में हुआ, यह प्रथम विद्वान था जिसने यूनानी साहित्य की परिपूर्णता तथा सौंदर्यता को समझकर उसे संस्कृति के विकास का सशक्त माध्यम बनाया। पेट्रार्क की रचनाओं के विषय धर्म एवं ईश्वर न होकर मानव एवं मानवीय जीवन के सुख दुख का वर्णन है। उसने मनुष्य एवं प्रकृति के संबंधों को भी मानवीय आधार दिया। प्रमुख कृतियां sonnet of familiar letters. Leonardo da Vinci चौदह सौ बावन से पंद्रह सौ उन्नीस, मोनालिसा की मुस्कान के प्रसिद्ध चितेरे फ्लोरेंस निवासी लियोनार्डो दा विंची, जिसे आधुनिक विश्व में भी सबसे बुद्धिमान व्यक्ति माना जाता है, न केवल एक प्रसिद्ध चित्रकार वरन वैज्ञानिक, गणितज्ञ, इंजीनियर, संगीतकार एवं दार्शनिक था। उसके बारे में कथन है कि वह एक पूर्ण मानव था। Virgin of the Rocks, the Last Supper तथा ला जोकोंडा यानी मोनालिसा का नाम है, जैसे विश्वविख्यात चित्रों का चित्रकार विंसी ही था। विंसी के चित्रों में अंग प्रत्यंग का गठन तथा प्रकाश, छाया एवं रंग का समन्वय दर्शनीय है। द लास्ट सफर में ईसा को अपने अनुयायियों के साथ अंतिम भोजन में बैठाए बैठे दिखाया गया है। माइकल एंजल की अगर बात करें 1475 से 1564, यह एक महान मूर्तिकार, स्थापत्यकार एवं चित्रकार था जिसका जन्म इटली के फ्लोरेंस नगर में हुआ था। इसने मानव को ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति माना, जिसकी रचना आजकल के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ है। प्रमुख कृति वेटिकन के सिस्टाइन गिरजाघर की दीवारों पर चित्र बनाना, लॉस्ट जजमेंट, अंतिम निर्णय उसकी सर्वश्रेष्ठ कृति है किसकी? माइकल एंजल की। फ्लोरेंस में विशाल डेविड की मूर्ति का निर्माण, the fall of man. Raphael की अगर बात कर लेते हैं चौदह सौ तिरासी से पंद्रह सौ बीस, राफेल एक प्रसिद्ध चित्रकार और वास्तुकार था। उसके चित्रों में आकृतियों की सजीवता, सरलता एवं वात्सल्य, मातृत्व एवं तथा नारित्व के भावों का मोहक चित्रण था। मैडोना जो ईसा मसीह से संबंध रचना था सर्वाधिक प्रसिद्ध है। राफेल ने भित्ति चित्रों की परंपरा को भव्यता के साथ आगे बढ़ाया। थॉमस मूर, थॉमस मूर यद्यपि अनेक राजनीतिक पदों पर रहा, लेकिन उसकी प्रसिद्ध साहित्यिक रचना एवं विचारों के कारण है। महत्वपूर्ण कृति है Apology, Dialogues, Chronicle of Richard Third and Utopia प्रसिद्ध है। यूटोपिया मूलतः लैटिन भाषा में लिखी गई है। इस ग्रंथ में थॉमस मूर ने अपने युग के समाज और सरकार की हास्यपूर्ण आलोचना की है। यूटोपिया यानी कल्पित राज्य में मूर ने एक ऐसे राज्य की कल्पना की है जिसमें न्याय का उद्देश्य लोक कल्याण हो, यहाँ सबको धार्मिक स्वतंत्रता हो, यहाँ सबके लिए काम हो, कोई निर्धन ना हो, यहाँ प्रजा को प्रताड़ित करने वाले राजा तक को पद, पदच्युत व दंडित किया जा सके। विलियम शेक्सपियर की अगर बात करें तो इंग्लैंड पंद्रह सौ चौसठ से सोलह सौ सोलह तक शेक्सपियर विश्व के महानतम मानवतावादी साहित्यकारों में से एक हैं। शेक्सपियर के नाटकों की विशेषता है कि जीवन के प्रत्येक पक्ष को इसमें दर्शाया जाता है। प्रमुख कृतियां अगर शेक्सपियर की बात करें, रो-, रोमियो जूलियट जो अपन पढ़ते आए हैं, Merchant of Venice, As You Like It, Julius Caesar, Hamlet, Macbeth. Shakespeare की कृतियां भाषा शैली तथा असाधारण प्रस्तुति के लिए जो तो प्रसिद्ध हैं ही, उनकी वास्तविक महानता मानवीय स्वभाव के विभिन्न पहलुओं के बारीकों से अध्ययन में है।
बात करते हैं नवीन खोजों किसके द्वारा की गई, मार्को पोलो की सबसे पहले पढ़ लेते हैं। आधुनिक युग के नाविकों को समुद्री यात्राओं के लिए मध्ययुगीन इटालियन यात्री मार्को पोलो की यात्रा वृत्तांतों ने बहुत प्रोत्साहित किया। मार्को पोलो इटली में वेनिस नगर का निवासी था, जो विभिन्न देशों से व्यापार करता था। मार्को पोलो ने अपनी यात्रा 1271 में इटली के वेनिस नगर से शुरू करके थलमार्ग के रास्ते गोबी मरुस्थल होता हुआ चीन पहुंचा। वहां से जापान तथा पूर्वी द्वीप समूह होते हुए समुद्र तट से या मार्ग से इटली लौटा। वेनिस पहुंचकर उसने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा, जिसे अनेक यूरोपवासियों ने पढ़कर पूर्वी द्वीप समूह की यात्रा कर धर्म प्रचार व धर्म कमाने की योजना बनाई। इससे समुद्री यात्राओं को बहुत अधिक। क्रिस्टोफर कोलंबस की अगर बात करें, कोलंबस जियोना यानी इटली का निवासी था। उसका अनुमान था कि वह पश्चिम की ओर अटलांटिक महासागर में लगभग 4000 मील की यात्रा करने के बाद भारत पहुंच जाएगा। जहाज का नाम एंटरप्राइज ऑफ द इंडीज चौदह सौ बानवे में रेड इंडियन की खोज की बाद में यह अमेरिका कहा गया। वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे भारत की खोज की और इस खोज में उसकी मदद पुर्तगाल के शासक मैनुअल वन के द्वारा की गई थी। फर्नांडीज मैगेलन, मैगेलन पुर्तगाल निवासी, जिन्हें 1519 में स्पेन के राजा चार्ल्स वन की सहायता से फिलीपींस द्वीप समूह को खोज निकाला। यह विश्व का प्रथम व्यक्ति था जिसने समुद्री यात्रा द्वारा पूरी पृथ्वी का चक्कर भी लगाया लिया था। कोपरनिकस की बात कर लेते हैं, प्रमुख वैज्ञानिक 1473 से 1543 तक। यह पोलैंड निवासी था। उन्होंने 10 वर्ष तक इटली में रहकर यूनानी साहित्य, गणित और ज्योतिष का गहन अध्ययन किया। मध्य युग में यूनानी दार्शनिक टॉलमी का यह विचार प्रचलित था कि विश्व का केंद्र पृथ्वी है। टॉलमी का प्रचार था, लेकिन सूर्य अथवा अन्य ग्रह पृथ्वी के चारों चक्कर लगाते हैं, परंतु कॉपरनिकस ने सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया और इसका खंडन करते हुए अपनी पुस्तक on the revolution of the celestial bodies में उसने प्रतिपादित किया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, 24 घंटे में अपनी धुरी पर एक चक्कर पूरा करती है, इसी कारण ऋतुओं में परिवर्तन होता है और दिन रात होते हैं। विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण और क्रांतिकारी खोज थी। गैलीलियो की अगर बात कर लें, जन्म इटली में, पूरा नाम गैलीलियो गैलीली था। सत्रह वर्ष की आयु में थे तो एक बार पीसा के गिरजाघर में शाम के वक्त पहुंचे। उसी समय गिरजा के पादरी ने बंधे लैंप को लटकाया। लटकाने के बाद लैंप दाएं बाएं झूलने लगा। लैंप के ये झोंके धीरे धीरे छोटे होते जा रहे थे। गैलीलियो ने लैंप के प्रत्येक दोलन का समय अपनी नब्ज से नापा। वे इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि प्रत्येक दोलन चाहे बड़ा हो या छोटा का समय समान होता है। आगे चलकर इसी से इन्होंने पेंडुलम घड़ी का निर्माण इसी सिद्धांत पर कर दिया। इन्होंने दूरबीन का भी आविष्कार किया। दूरबीन की सहायता से इन्होंने आकाश संबंधी अनेक वस्तुओं की जानकारी प्रदान की। इन्होंने कॉपरनिकस के सिद्धांत को सत्य होना प्रमाणित किया। जोहन्नेस केपलर सत्रह पंद्रह सौ इकहत्तर से सोलह सौ चालीस। केपलर एक प्रतिभाशाली गणितज्ञ और खगोल शास्त्री थे। जर्मनी के नील नामक स्थान में जन्म हुआ। सोलह सौ एक में पवित्र रोमन सम्राट रुडोल्फ वन का अवैतनिक खगोल शास्त्री नियुक्त किया गया। कॉपरनिकस के सिद्धांत से प्रभावित होकर इन्होंने सौरमंडल की गति के संबंध में तीन सिद्धांत प्रतिपादित किए।
पहला अगर बात करें तो तीन सिद्धांत, थोड़ी सा एक पेज अलग हो गया था, धर्म सुधार आंदोलन वहां से आ गया ललित कलाओं वाला। चलिए तीन सिद्धांत प्रतिपादित किए। पुनर्जागरण के क्वेश्चनों की अगर बात कर ले तो पुनर्जागरण के कोई पांच कारण बताइए, पुनर्जागरण की कोई पांच विशेषताएं बताइए, पुनर्जागरण में ललित कला के क्षेत्र में जो विकास हुआ उसका वर्णन कीजिए, पुनर्जागरण से संबंधित प्रमुख व्यक्तियों का प्रकाश डालिए और पुनर्जागरण के क्या परिणाम हुए वर्णन कीजिए, या पुनर्जागरण का प्रारंभ सर्वप्रथम इटली से ही क्यों हुआ। लगभग छह से क्वेश्चन और बाकी तीन तीन नंबर के हमने आपको यहाँ पे कवर करा दिए। केपलर का भी कवर करा दिया, गैलीलियो, कॉपरनिकस सबके बारे में आपको वैज्ञानिक और चित्रकार, स्थापत्यकार सबके बारे में आपको बता दिया है। ठीक है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं छह क्वेश्चन में मैंने लगभग पुनर्जागरण पूरा कवर कर दिया है और इसके इससे अधिक भी आपको बता दिया गया है। ठीक है, तो इसी तरह से विश्व इतिहास के लगभग सभी टॉपिक आपके कवर करा दिए जाएंगे, तो टेंशन नहीं लेना है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ आपको पेड ग्रुप में प्रोवाइड करा दी जाएगी, वहीं पे टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज इसी के साथ इंक्लूड है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसका आपको अलग से चार्ज पे नहीं करना है। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो नंबर दिया गया है, उस पर आप कॉल कर सकते हैं। ये नंबर है, आप इस पर आराम से मुझे कॉल करके बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। और एक बात और यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि जो दुविधा की स्थिति अगर आप लोगों की बनी हुई है, वो लोग भी अगर ज्वाइन होना चाहते तो हो सकते हैं। मैं उनको एक विशेष ऑफर भी दे सकता हूँ, तो आप मुझे बात कीजिए, तब मैं आपको वहां पे वो चीज बता पाऊंगा। Thank you for watching, have a good day.